लेक्चर की इस सीरीज के अंदर आज अपन डिस्कशन करेंगे mahajanpad kal के बारे में। mahajanpad kal का जो एरा है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। बुद्धकालीन भारत की पहली विशेषता जो राजनीतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण थी वह है विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति। देखो, बुद्धकालीन का विकेंद्रीकरण था। इस समय भारत छोटी-छोटी अनेक राजनीतिक इकाइयों में विभक्त था। तो जो बुद्धकालीन भारत था उसके अंदर भारत अनेक छोटी-छोटी राजनीतिक इकाइयों में विभक्त था। तो सबके सामने या सब जो थे वो अपना अपना एक राजनीतिक अस्तित्व रखते थे। ये राज्य आपस में संघर्ष करते रहते थे, इसीलिए इस काल को संघर्षरत, अ, जनपदों का युग कहा जाता है। ये राज्य आपस में युद्ध करते रहते थे, संघर्ष करते रहते थे, इसीलिए इसे संघर्षरत जनपदों का युग कहा जाता है। विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति के बावजूद इस काल के केंद्रीयकरण के प्रयास आरंभ हुए थे। तो केंद्रीयकरण के आर-, प्रयास भी आरंभ हो गए थे धीरे धीरे। मगध साम्राज्य का उदय हुआ था। इसके बाद इस काल में राजतंत्र के साथ साथ अनेक गणराज्यों का भी उदय हुआ। राजतंत्र तो था ही, पर कुछ गणराज्य भी थे, शाक्य गणराज्य थे वगैरह, वो भी अभी अपन नाम देखेंगे इनमें। इस काल के 16 जनपदों में दक्षिण भारत के केवल एक अस्मक, अस्मक जनपद का ही उल्लेख मिलता है। यह तथ्य दर्शाता है कि उत्तर भारत के दक्षिण भारत के साथ घनिष्ठ, अ, संपर्क नहीं था। मतलब उत्तर भारत का दक्षिण भारत के साथ कोई खास संपर्क नहीं था उस समय। महाजनपद जो 16 महाजनपद थे वो एक्चुअली में ऊपर वाले ही थे। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, जो सर्वाधिक पौराणिक सूची मानी जाती है। मतलब बौद्ध जो ग्रंथ है अभी के समय अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, जो कि सर्वाधिक प्रमाणित सूची मानी जाती है अभी के समय। अब देखते हैं 16 महाजनपद और इनके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं हम अपने वीडियो में। देखो, सबसे पहले महाजनपद का नेम है अंग। अंग की जो कैपिटल थी वो थी चंपा, और इसके जो राजा थे उस समय वो है ब्रह्मगुप्त। ये पूर्वी बंगाल या पश्चिमी बंगाल का जो हिस्सा है अभी रा-, अ, वर्तमान स्थिति में, वो अंग देश कहा जाता था। उसके बाद में है मगध। मगध जो साम्राज्य है इसकी कैपिटल है, जो राजधानी है वो है राजगृह, और उस समय इसके राजा थे बिंबिसार एवं अजातशत्रु। और ये बिहार का जो पूरा एरिया है वो मगध साम्राज्य के अंडर उस समय आता था। उसके बाद तीसरे नंबर पे है काशी। काशी को, अ, उस समय उसकी राजधानी थी वाराणसी, और ये राजा कौशल के अधीन थी। उत्तर प्रदेश में वाराणसी के आसपास का एरिया काशी, अ, साम्राज्य महाजनपद का हिस्सा था। कौशल, कौशल जो है उसकी राजधानी थी श्रावस्ती, और प्रसेनजित इसके उस समय राजा थे। ये उत्तर प्रदेश के फैजाबाद, फैजाबाद मतलब अयोध्या वाला जो हिस्सा है, और श्रावस्ती आदि जिले इसके अंदर आते थे। अभी जो उत्तर प्रदेश वर्तमान है उसका फैजाबाद जिला और श्रावस्ती जिला कौशल देश के अंदर उस समय आता था। फिर है वज्जी संघ। वज्जी संघ जो है उसकी कैपिटल थी वैशाली। ये गणराज्यों का संघ था, मतलब इसमें कई सारे गणराज्य थे, दो तीन गणराज्य मिलके एक गणराज्य। और गणराज्य हम जानते हैं किसे बोलते हैं, जिसमें राजा का इतना ज़्यादा हस्तक्षेप ना होना, जनता द्वारा चुने जाना, वैसा कुछ सिस्टम था इसमें। उत्तर प्रदेश, बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश का हिस्सा इसके अंदर आता था, सम्मिलित होता था। उसके बाद में आगे देखते हैं हम अपने इसके अंदर आगे देखेंगे तो आपके पाँचवें नंबर, छठे नंबर पे आता है मल्ल संघ। मल्ल संघ था जिसकी कैपिटल थी उस समय कुशीनारा और पावा, ये इनकी कैपिटल थी। ये एक्चुअली में इसके राजा का यहाँ पे कोई उल्लेख नहीं है। ये पूर्वी उत्तर प्रदेश का जो हिस्सा है वो मल्ल संघ के अंदर आता था। चेदी, चेदी की कैपिटल थी शक्तिमती, यानी सौक्तवती भी बोलते हैं, शक्तिमती भी बोलते हैं। ये बुंदेलखंड के आसपास के एरिया है और इसमें कोई राजा का इसमें उल्लेख नहीं है। वस्त, वस्त की कौशाम्बी कैपिटल थी, इसके राजा उदयन का उल्लेख है। इलाहाबाद के आसपास का इलाका वस्त में आता था। इसका मतलब काशी जो था वो वाराणसी के आसपास का इलाका था और वस्त जो था वो उसकी राजधानी कौशाम्बी थी और वो इलाहाबाद के आसपास का इलाका था। अब आगे और देखते हैं, अभी अपने बहुत सारे हैं। कुरु, वर्तमान स्थिति के अनुसार देखते हैं, कुरु इसकी कैपिटल थी इंद्रप्रस्थ। इंद्रप्रस्थ एक्चुअली में हम दिल्ली का ओल्ड नेम मान सकते हैं, यानी दिल्ली का इलाका है। ये कुरु महाजनपद में आता था, इसके राजा का उल्लेख इसमें नहीं है। दिल्ली और मेरठ और हरियाणा वाला जो हिस्सा है वो इसमें कुरु में आता था। फिर है पांचाल, पांचाल का अहिशक्त, ये काम्पिल्य, ये इसके अंदर आती थी राजधानी और इस इलाके में मतलब यहाँ पे कुछ नहीं। और रोहेलखंड जो है, रोहेलखंड वाला इलाका पांचाल में आता था। रोहेलखंड का इलाका जो उत्तराखंड का जो इलाका है ऊपर पहाड़ी क्षेत्र, उससे बोलते हैं रोहेलखंड। मत्स्य, मत्स्य की कैपिटल थी विराटनगर। ये राजस्थान में मुख्य रूप से पाया जाने वाला प्रदेश है, राजस्थान के अलवर और राजस्थान के जयपुर जिले में है। सूरसेन, ये मथुरा वाला एरिया है, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश का हिस्सा है और ये मथुरा वाले हिस्से को उस समय सूरसेन कहा जाता था। इसके किसी राजा का उल्लेख नहीं है। अश्मक, अश्मक को पोतन या पोटली इसकी जो राजधानी है वो है। ये महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश वाले हिस्से को अश्मक कहा जाता था उस समय। अवंती, अवंती की कैपिटल है उज्जैन या माहिष्मती और इसमें चंड प्रद्योत नाम के एक राजा का उल्लेख है और वो मध्य प्रदेश के हिस्से पर राज करते थे। तो उज्जैन आज के जमाने में भी मध्य प्रदेश के आसपास के इलाके को अपन बोलते हैं। अब आते हैं और भी जनपद थे। अवंती, अवंती का अपन ने देख लिया उज्जैन वाला। अब है गांधार, गांधार का तक्षशिला, गांधार का जो है वो तक्षशिला थी उसकी कैपिटल और इसके जो राजा का उल्लेख मिलता है वो है पुष्कर सरीन। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का एरिया गांधार में आता था उस समय और तक्षशिला इसकी कैपिटल थी। कंबोज, कंबोज जो था उसमें हाटक या राजपुर इसकी कैपिटल थी और इसके राजा का उल्लेख नहीं है। ये उत्तरी अफगानिस्तान का हिस्सा कंबोज में आता था। तो कुल मिला के जो भारत के बाहर के हिस्से हैं उनके अंदर इनमें से दो ही शामिल है। एक तो भारत के बाहर के हिस्से में जो शामिल है उसका नाम है गांधार। अभी देखो भारत के बाहर के जो हिस्से हैं उसके अंदर जो शामिल है गांधार, ये एक बार देख लेते हैं। देखो भारत के बाहर के हिस्सों में जो है वो गांधार शामिल है और कंबोज शामिल है, ये दो हिस्से भारत के बाहर के हैं। उज्जैनी जो है इसमें देखो ये माहिष्मती जो नेम है ये वाला हिस्सा ये आपके आता था मध्य प्रदेश के अंदर और उसके अलावा राजस्थान के अंदर भी इसमें से दो मान सकते हैं मुख्य रूप से, एक तो मत्स्य और एक सूरसेन। सूरसेन है जो राजस्थान में मान सकते हैं। ये विराटनगर आता है, इसमें मथुरा वाला इलाका आता है और ये राजस्थान के अंदर आ, मिलता है। और जो दो अपन शहर मान सकते हैं उनमें देखो एक तो वत्स, वत्स है और एक आपके काशी है, वत्स और काशी, ये दोनों का हम ऐसे मान सकते हैं। देखो इसमें वाराणसी का उल्लेख है और इसके अंदर आपके इलाहाबाद के आसपास का उल्लेख है। और वज्जी संघ बोल सकते हैं और मल्ल संघ, ये दो संघ थे उस समय। वज्जी की कैपिटल वैशाली थी और इसकी कैपिटल कुशीनारा थी। और ये गणराज्य, आठ गणराज्यों का संघ था वज्जी, जो कि उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह इनमें मिलता था। और इसी के साथ ये हमारे सारे जो जनपद है, ये पूरे जनपद मैंने आपको बता दिए हैं। एक बार इन जनपदों को अपन पुनः देख लेते हैं। इन जो जनपद है उसमें अंग की चंपा, मगध की राजगृह, काशी की वाराणसी, कौशल की श्रावस्ती, और उसके बाद नेक्स्ट है वज्जी संघ की वैशाली है, मल्ल संघ की कुशीनारा है, पावा चेदी की शक्तिमती है, वत्स की कौशाम्बी है। उसके बाद में आगे के और देख लेते हैं। कुरु, कुरु की इंद्रप्रस्थ है, पांचाल की अहिशक्ति या काम्पिल्य है, मत्स्य की विराटनगर, सूरसेन की मथुरा, अश्मक की पोतन या पोटली, अवंती की उज्जैनी या माहिष्मती और गांधार की तक्षशिला है। और उसके अलावा कंबोज, कंबोज की हाटक है। इस तरह से मतलब इन सब की कैपिटल और इनके बारे में हमने अपने वीडियो में डिस्कशन किया। I hope आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा इसमें। और वैसे आपको ये सब पता होने चाहिए क्योंकि ये एक्चुअली में अपने इंडिया के, ओल्ड इंडिया के पार्ट थे और अंगुत्तर निकाय में इनका उल्लेख है। धन्यवाद।